जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज अपन कवर करने वाले हैं नाइन्थ ऑफ JANUARY के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और आप सभी को मैं पहले प्रवासी भारतीय दिवस की शुभकामनाएँ देते हुए इस सेशन को शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट भी करते हैं। बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रवासी भारतीय दिवस first celebrated in which year? देखो प्रवासी भारतीय दिवस का आपको सब चीजें यहाँ पे पता लगने वाली है। अगर हम बात करें ये सेलिब्रेट किया जाता है 9 JANUARY को, ये किस, किस लिए सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है commemorate the return of Mahatma Gandhi from South Africa to Mumbai on ninth JANUARY 1915। अगर आपसे पूछ लें कि 1915 में गांधी जी आए थे, कहाँ से आए थे? साउथ अफ्रीका से कहाँ आए थे? मुंबई, बॉम्बे, ठीक है, बॉम्बे आए थे 9 JANUARY को, इसलिए प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगर मैं आपसे बात करूं ये कब से मनाया जा रहा है, तो ये मनाया जा रहा है 2003 से, ठीक है। तो ये आपको मिल गए आपके जवाब, है ना। अगर मैं आपसे बात करूं ये है सेवनटीन्थ एडिशन, ठीक है, सेवनटीन्थ एडिशन है ये। और ये कौन होस्ट कर रहा है? ये होस्ट कर रहा है इंदौर, मध्य प्रदेश, ठीक है, इंदौर मध्य प्रदेश। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये, इसकी थीम क्या है, इसकी थीम है diaspora reliable partner for Indian progress in Amrit Kaal, ठीक है, इन अमृत काल, आपको ये थीम भी याद रखना है। अगर मैं आपसे और चीज़ें डिस्कस करते हैं, थोड़ा डीप में जाते हैं, आ, थोड़ा सा डीप में इससे ले लेते हैं। चलो और क्या बता सकता हूँ मैं, चलो यहाँ के चीफ गेस्ट कौन रहेंगे? चीफ गेस्ट भाई एक तो अपने इंपॉर्टेंट है गुआना के, ठीक है, गुआना के मोहम्मद अली, ठीक है, मोहम्मद इरफान अली, और गुआना का कैपिटल क्या है? जियोर्ज टाउन, है ना, जियोर्ज टाउन है। और सेकंड कौन है? सेकंड है सरीनेम। सरीनेम आपने कंट्री सुनी होगी। इसका कैपिटल क्या है? इसका कैपिटल है पैरारिम्बो, पैरारिम्बो। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन है? संतोखी, संतोखी, ठीक है। ये इन दोनों ने पार्टिसिपेट किया है, ये दोनों मेन गेस्ट रहे ये प्रवासी भारतीय दिवस की। प्रवासी भारतीय दिवस जो कि इंदौर में ब्रिलियंट कन्वेंशन हॉल में हुआ, ये चीज़ आपको ध्यान नहीं रखना है, बस इंदौर याद रखना है। पूरे देश में होशोल्लास से मनाया गया। अगर मैं आपसे बात करूं, ये दोनों जो चीफ गेस्ट हैं वो एक इंपॉर्टेंट जगह विजिट करने वाले हैं, तो वो करेंगे एशिया का लार्जेस्ट, एशिया का largest bio CNG plant, bio CNG plant जो रिसेंटली इनॉग्रेट किया था मोदी जी ने, ये कहाँ पे? ये है इंदौर में, ठीक है। अब आप पूछोगे सर एक और अब भी हुआ था inaugurate compressed bio, biogas plant, हाँ कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट, ठीक है, ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था पंजाब में, ठीक है, अगर आपसे पूछ ले सीएनजी प्लांट तो ये है इंदौर में, और एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट है वो है पंजाब में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which state become country's first fully digital banking state. First fully digital banking state बन चुका है, ये है केरला। ठीक है, केरला भी काफी ज्यादा न्यूज में रहा है, फर्स्ट फर्स्ट चीजें कर रहा है केरला, तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है। ठीक है, first state in the country to go fully digital in the banking service and the recognition would boost the state economy as well. ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। It is a joint venture between the Kerala state information technology infrastructure. ठीक है, तो ये चीज तो आपको नहीं पता होना चाहिए, बस केरला ध्यान रखना कि कौन सा स्टेट बना जो first fully digital banking state बन चुका है, तो उसका नाम है केरला। अगर मैं आपसे बात करूं केरला काफी ज्यादा न्यूज में है तो वो डिस्कस कर लेते हैं। चलो, वर्ल्ड का फर्स्ट, वर्ल्ड का first palm leaf manuscript museum कहाँ पे है? वो है केरला में। ठीक है, और क्या आया केरला में? धर्माधम कॉन्स्टिट्यूएंसी, धर्माधम कॉन्स्टिट्यूएंसी जो कि इंडिया की फुली, अ, फुली लाइब्रेरी बनी कॉन्स्टिट्यूएंसी, वो है धर्माधम। अगर मैं आपसे बात करूं, अ, जेंडर पार्क, इंडिया का जेंडर पार्क कहाँ पे आया था? ये भी आया था केरला में, फर्स्ट जेंडर पार्क। और क्या आया केरला में? इंडिया की first, first digital literate panchayat कहाँ पे? वो भी है केरला में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अभी रिसेंटली केरला गवर्नमेंट ने एक अवार्ड दिया था, उसका नाम था जेसी डैनियल अवार्ड। ये केरला का हाईएस्ट फिल्म अवार्ड है, हाईएस्ट फिल्म अवार्ड है ये केरला का। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बस ये मिला किसको ये मत जानना, जेसी डैनियल अवार्ड आपसे पूछ ले कौन से स्टेट का है, तो ये है केरला का। ठीक है, बाकी ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, धर्मादम जेंडर पार्क और वर्ल्ड का पाम मैन्युस्क्रिप्ट म्यूजियम कहाँ पे है? केरला में। और एक और चीज़ जो most important, Kerala first fully digital banking state बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अमित शाह जी ने रिसेंटली इनॉग्रेट करा trekking and base camp at Mount Saramati. Mount Saramati कौन से स्टेट में, ये आपसे पूछा गया है, तो ये है नागालैंड में। अगर मैं आपसे बात करूं नागालैंड में रिसेंटली अमित शाह जी ने पांच डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लॉन्च किए जो कि बावन करोड़ रुपए के हैं। अगर मैं आपसे बात करूं माउंट सारामती, माउंट सारामती एक नेचुरल बॉर्डर शेयर करता है किस किस के बीच में? इंडिया और म्यांमार के बीच में। आपसे ही क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, ना, नागालैंड का सबसे ऊंची चोटी पे ये माउंटेन है, तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। चलो एक फैक्ट बताता हूं आपको। आपने सुना होगा शोकोवी, शोकोवी रेलवे स्टेशन, ठीक है, नागालैंड में ये सेकंड रेलवे स्टेशन है आफ्टर हंड्रेड ईयर्स, सौ सालों के बाद ये सेकंड रेलवे स्टेशन आया है नागालैंड में। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगस्त की ही शायद ये न्यूज़ है, तो ये आपको ध्यान रखना है। पहले यहाँ पे एक न्यूज़, पहले यहाँ पे एक स्टेशन था दीमापुर रेलवे स्टेशन, जो इनॉग्रेट हुआ था कब? नाइनटीन नॉट थ्री में। तो अब आया है कौन सा? शुकोवी रेलवे स्टेशन। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है शुकोवी रेलवे स्टेशन कौन से स्टेट में है, तो वो है नागालैंड में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian origin Manpreet Monica Singh become the first female Sikh जज इन विच कंट्री. कौन सी कंट्री की ये बनी है? तो ये बनी है यूएस की, ठीक है। ये फर्स्ट एवर फीमेल सिख जज बनी जो कि यूएस में अपना करेंगी, ठीक है। She was sworn in as the Harris County जज, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, बस नाम काफ़ी है इनका। अगर मैं आपसे बात करूं यूएस, यूएस की मिलिट्री एक्सरसाइज आपको पता ही होगी, सबसे इंपॉर्टेंट युद्ध अभ्यास, ये आपसे पूछी जाएगी डेफिनेटली, आपसे मैच द कॉलम में पूछी जा सकती है। ये कहाँ पे होने वाली थी, कहाँ पे हुई है ये? औली उत्तराखंड में, ठीक है। और, और कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज है? अच्छा, वज्र प्रहार, वज्र प्रहार भी यूएसए की है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So who receive the title of India seventy ninth chess grand master? देखो इंडिया में अब भी इसी महीने में ही मतलब तीन ग्रैंड मास्टर आ चुके हैं, तो अपन उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो एम परमेश जो कि सेवेंटी नाइन्थ ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं sixteen year old dynamic chess player जिनने अभी डोमिनेट किया था रिल्टन कप, कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था स्वीडन में। आपसे ये भी पूछा जा सकता है रिल्टन कप कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो आप तो वहां पे कंफ्यूज हो जाओगे, ये है चेस से रिलेटेड, ठीक है। AFCAT में अगर आ गया ना रिल्टन कप तो कंफ्यूज हो जाओगे आप। चलो कोई बात नहीं, मैं बताते जाऊंगा आपको, ठीक है। तो एम परमेश भी जो बन चुके हैं सेवेंटी नाइन्थ चेस ग्रैंड मास्टर। चलो अगर मैं आपसे बात करूं कि सेवेंटी एट्थ कौन से ग्रैंड मास्टर थे, उनका नाम आपको बताना है। चलो मैं बता देता हूं आपको, कौस्तव, कौस्तव चतुर चैटर्जी, सॉरी कौस्तव चैटर्जी ये बने थे, और सेवेंटी सेवन्थ बने थे आदित्य मित्तल जी, ठीक है, आदित्य मित्तल जी बने थे। और फर्स्ट तो आपको सबको ही पता होगा अपने ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ आनंद जी, ठीक है, विश्वनाथ आनंद जी बने थे। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the guest of honour at the youth Pravasi Bharatiya Divas. देखो प्रवासी भारतीय दिवस का तो है ना सबको रटा है, ठीक है, मोहम्मद इरफान अली खान सबको रट लिया, सबने रट लिया, गुयाना के प्रेसिडेंट हैं। बट आपको अगर ये पूछ लिया ना यूथ प्रवासी भारतीय दिवस के गेस्ट ऑफ ऑनर कौन थे, तो वो कौन थी? वो थी जेनेटा, जेनेटा मैस्ट्रेंचिस, ठीक है। ये कहाँ की है? ये है ऑस्ट्रेलिया की, ठीक है। और ये कहाँ पे होस्ट हुआ? ये भी इंदौर में ही होस्ट हुआ, ठीक है। अगर आपसे पूछें यूथ प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ पे होस्ट हुआ था, हुआ तो इंदौर में, बट चीफ गेस्ट अलग हो गए थे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलो ऑस्ट्रेलिया से आपको क्या याद आता है, चलो मैं बता देता हूँ। ऑस्ट्रेलिया की मिलिट्री एक्सरसाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में रही। देखो ककाडू एक्सरसाइज, ककाडू एक्सरसाइज ये कहाँ की है? ये ऑस्ट्रेलिया की है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की। अस्त्र हिंद, अस्त्र हिंद, ठीक है, अस्त्र हिंद कहाँ पे हुई थी? महाजन फील्ड, कहाँ पे? राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में हुई थी। और इंडो पैसिफिक इंड्यूवर, इंडो पैसिफिक इंड्यूवर, ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी विशाखापट्टनम में। और एक है अष्ट हिंद, नहीं सॉरी ओसी इंडेक्स, ओसी इंडेक्स, ठीक है। तो ये चार एक्सरसाइज मैंने आपको बता दी। अगर आपको कुछ याद आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the name of Khelo India Youth Games mascot. अगर मैं आपसे बात करूं खेलो इंडिया यूथ गेम्स कौन होस्ट कर रहा है, तो वो होस्ट कर रहा है मध्य प्रदेश। और ये कौन सा एडिशन है? ये एडिशन है फिफ्थ एडिशन। और ये कब से कब तक चलने वाला है? तो ये चलने वाला है JANUARY थर्टी टू फेब इलेवन, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब इसके मैस्कट के बारे में बात कर लेते हो तो इसका मैस्कट है आशा एंड मोगली, ठीक है। आशा शायद इसलिए नाम रखा गया था, मैंने न्यूज़पेपर में पढ़ी थी ये चीज़। आपको पता होगा पीएम मोदी जी ने जब कूनो नेशनल पार्क में चीता आए थे, ठीक है, चीता उन आए थे, तो उसमें से एक नाम रखा गया था आशा, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड एक ये रखा रखा हुआ है आशा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं जो इसकी स्मार्ट टॉर्च है उसका नाम रखा गया Amarkantak, were release along with the theme, है ना। तो यह चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलो इसमें चलो एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, इसमें मैंने ऑप्शन डलवाए हैं। चलो पैरी, पैरी कहाँ का मैस्कट था पता है आपको? ये था कॉमनवेल्थ गेम्स का। कॉमनवेल्थ गेम्स जो बर्मिंघम में हुए थे। और फ्लफी पता है किसका मैस्कट है? जो अपन ने अभी एक्सरसाइज देखी ना ककाड़ू, ठीक है, उसका मैस्कट पता है क्या था? उसका मैस्कट था फ्लफी, जो कि एक क्रोकोडाइल है। ये चीज़ आपको पता थी, ठीक है। और आशा और मोगली तो हो गए। मीरीतोवा, मीरीतोवा टोक्यो ओलंपिक्स का था, ठीक है, टोक्यो ओलंपिक्स का था, पता होगा आपको। ओलिवी, ओलिव, ओलिव टर्टल के बारे में तो आपने सुना ही होगा। अभी जो F I H, F I H का मेंस हॉकी वर्ल्ड कप होने वाला है, जिसमें 44 मैच होंगे, ट्वेंटी मैच होंगे बिरसा मुंडा में और ट्वेंटी फोर मैच होंगे कलिंगा स्टेडियम में। तो जो ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर मैच होंगे, तो जो इसका मैस्कट है ना, कहाँ पे होगा ये? उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में होगा। तो जो इसका मैस्कट है वो है ओलिवी, ठीक है, ओलिवी, ओलिवी इसका मैस्कट है। और ये आपको पता होगा ऑलिव ग्रीन टर्टल, ठीक है, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा। अब आप मुझे इसका आई यू सी एन स्टेटस बताओ ऑलिव टर्टल का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड का first palm leaf manuscript museum कहाँ पे ओपन हो चुका है? ठीक है, ये अपन ने पहले भी न्यूज़ देखी थी, तो ये हो चुका है केरला में, ठीक है, केरला में हो चुका है। The world first leaf manuscript museum has been open in Thiruvananthapuram, the capital city of Kerala, enriching the state culturally and educationally. तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, वर्ल्ड का फर्स्ट है, है ना। तो और इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, चलो मैं बताता हूँ। इसमें आपको ये ध्यान रखना है, फुली बैंकिंग फुली डिजिटल हो चुका है, अभी अपन ने डिस्कस किया था फर्स्ट स्लाइड में, है ना। बाकी आप मुझे कनेक्ट डॉट करके बताओ, बहुत बता चुका हूँ मैं केरला के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Which city tops the performing global airport of 2022? कौन सा एयरपोर्ट बन चुका है ग्लोबली? तो वो बना है कौन कौन से? दिल्ली और बेंगलोर के। दिल्ली और बेंगलोर के। दिल्ली का जो एयरपोर्ट है उसका नाम क्या है? इंदिरा गांधी एयरपोर्ट। और बेंगलोर का जो एयरपोर्ट है उसका नाम क्या है? केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अगर मैं आपसे बात करूँ बेंगलोर का केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और दिल्ली का Indira Gandhi international airport, both ranked second और seventh in list of world best performing airport on 2022। ये जो बेंगलोर का है केम्पेगौड़ा उसकी रैंक आई सेकंड और दिल्ली के जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसकी रैंक आई सेवन। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 240 फीट का बैली सस्पेंशन ब्रिज कौन सी रिवर पे ये इनॉग्रेट किया गया है? तो ये इनॉग्रेट किया है चेनाब रिवर पे। अभी आपको पता होगा सीओम सेतु, सियोम सेतु ये कहाँ पे किया गया था? ये किया गया था अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में सियोम, सियोम किसकी ट्रिब्यूटरी है? ये है ब्रह्मपुत्रा की। ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी आपको पता होगा। अरुणाचल प्रदेश को क्या बोला जाता है? Land of dawn lit mountains, ये आपको पता था, land of dawn lit mountains, ठीक है। और मैं अगर बात करूं अरुणाचल प्रदेश की, अच्छा चेनाब रिवर पे एक और, एक और आ रहा था, एक और आ रहा है अभी, उसका नाम है world highest rail bridge. World का हाईएस्ट रेल ब्रिज कहाँ, कौन सी रिवर पे आ रहा है अगर आपसे पूछ लिया जाए तो वो आ रहा है चेनाब रिवर पे। ये देखो थोड़ा मैं रफ वर्क कर लेता हूँ, उसके लिए काफ़ी माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से, है ना। आप लोग समझ जाते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो Tala Kaveri is recently news open first dark sky reserve in which state. ये देखो इंडिया की फर्स्ट तो आप, आपको पता ही है डार्क स्काई रिजर्व कहाँ पे आ रही है, वो आ रही है कहाँ पे? हैनले लद्दाख में, हैनले लद्दाख में, पता ही होगा आपको, हैनले विलेज लद्दाख में। और अगर मैं बात करूँ साउथ की, साउथ की ये सेकंड बनने वाली है ताला कावेरी में, तावा, ताला कावेरी में, जो कि कड़ाकू डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, जो कि एक सोर्स है कावेरी रिवर का, है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो ये कौन से स्टेट में है आपको ये बताना है इसमें, है ना। तो ये है कर्नाटका में, ठीक है, कर्नाटका में है ये। और अगर मैं आपसे बात करूं कि हैनले जो कि लोकेटेड है कहाँ पे, लद्दाख में, और ये वाली बन जाएगी सेकंड, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और चलो आपको एक चीज़ बताता हूँ मैं साइंस से रिलेटेड, चलो ये तो सब बातें हैं, है ना, साइंस से रिलेटेड चीज़ बताता हूँ। बॉर्चले स्केल, बॉर्चले स्केल ये क्या करता है आपको पता है? आपने इतना डार्क स्काई रिजर्व ये सब तो देख लिया, ये मेजर करता है कि यहाँ पे भाई डार्क स्काई स्काई रिजर्व ओपन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ये प्लेस डिसाइड करता है कि यहाँ पे डार्क स्काई रिजर्व जो सुटेबल रहेगी या नहीं रहेगी। ठीक है, ये स्केल टाइप है। जैसे रिस्टर स्केल क्या करता है, रिस्टर स्केल क्या करता है वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। तो कुछ टाइप्स के स्केल्स आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगर आपसे बॉटल स्केल पूछ लिया गया तो आप तो वहाँ पे फंस जाओगे, लेकिन अब आपको याद रहेगा डार्क स्काई स्काई रिजर्व के बारे में बताता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, who has been reappointed as the chairman of senior selection committee. किसको वापस सीनियर सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन बना चुका है, तो बन, बना दिया गया है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये है चेतन शर्मा जी। ठीक है, चेतन शर्मा जी को बना दिया गया है बीसीसीआई का सीनियर सिलेक्शन कमेटी का मेंबर। और कौन-कौन से मेंबर है? Salil Ankola, Shiv Kumar Das, Subroto Banerjee and Sriram Sharath are the new members of the selection committee. तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। सिर्फ आपको क्या याद रखना है, सीनियर सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोई कमेटी से आपसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलो, कीर्ति पारिख कमेटी, कीर्ति पारिख कमेटी क्या करती है? ये करेगी गैस प्राइसिंग, गैस प्राइसिंग पे वर्क करेगी। अमरजीत सिन्हा कमेटी याद है, अमरजीत सिन्हा कमेटी ये क्या करेगी? ये करेगी अपना मनरेगा वाली, ठीक है, मनरेगा स्कीम से रिलेटेड है ना। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state setups India's first green climate fund. ये स्टेट पता है क्या क्या करता है? ये स्टेट पहले अपना खुद का क्लाइमेट चेंज मिशन लॉन्च करता है, ठीक है। अब क्या कर रहा है? अब इंडिया का फर्स्ट ग्रीन क्लाइमेट फंड भी इसने लॉन्च कर दिया है। तो कौन है, आप तो समझ ही गए होंगे, वो है तमिलनाडु। ठीक है, तमिलनाडु से इतनी चीज़ें मैं रिलेट कर चुका हूँ। अब आशा करूंगा कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे रिकॉल करवा दोगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी स्टेट ने कर दिया है भाई abolish the revenue policing system. इनने खत्म कर दिया है रेवेन्यू पॉलिसिंग सिस्टम, तो ये किया है उत्तराखंड की सरकार ने। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ब्रिटिशर्स के टाइम पे ये सिस्टम हुआ करता था, आप हिस्ट्री वगैरह में इसे पढ़ सकते हैं। और अगर मैं बात करूँ उत्तराखंड ने क्या क्या किया था, एंटी कन्वर्जन बिल किसने पास किया था? उत्तराखंड ने। बद्री काऊ, बद्री काऊ याद होगी आपको, है ना। गौरव सम्मान अवार्ड, गौरव सम्मान अवार्ड किस किस दो हस्तियों को मिला था? ये मिला था एक अजीत डोभाल जी को और जनरल बिपिन रावत जी को, लेट जनरल बिपिन रावत जी को। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। उत्तराखंड का जो वो होता है, अ, स्टेट, अ, वो होता है, वो होता है 9 नवंबर को। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और उत्तराखंड से काफ़ी ज़्यादा वीडियोस देखे जाते हैं मेरे देहरादून से स्पेशली, तो अगर आप देहरादून से हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा जरूर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the host city of Y twenty summit. Y twenty summit क्या है? Y twenty summit is a part of G twenty summit. बहुत सारी समिट होंगी अभी भाई, जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है। तो देखो सबसे फर्स्ट समिट कहाँ पे होगी? वो होगी पुडुचेरी में।
ये तो आपको याद रखना ही है। और जी ट्वेंटी की शेरपा मीटिंग कहाँ पे हुई थी? वो हुई थी अपनी कहाँ पे? उदयपुर में। और शेरपा जी अपने कौन है? वो है अमिताभ कांत जी, ठीक है। और वर्किंग ग्रुप की कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी मुंबई में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और, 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 और अच्छा, अर्बन ट्वेंटी, अर्बन ट्वेंटी के कौन है? एन चंद्रशेखरन, है ना, जो टाटा उसके वो भी हैं। और, और क्या बता सकता हूँ, अहमदाबाद से रिलेटेड है, बी ट्वेंटी भी हुई थी, है ना। तो ये कहाँ पे होगी? ये होगी वाई ट्वेंटी, ये होगी न्यू दिल्ली में। और ये फर्स्ट टाइम इंडिया होस्ट कर रहा है Y twenty summit for the first time, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और ये इसका लोगो है, देखो वाई ट्वेंटी, ठीक है, कितना शानदार लोगो है, ठीक है। Next question, so quiz of the day आपके लिए फर्स्ट क्वेश्चन है, which Indian city will host the Formula E World Championship race for the first time? कौन सी सिटी होस्ट कर रही है फॉर्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप? तो कलकत्ता, लखनऊ, चेन्नई, हैदराबाद। कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली है, प्लीज भर दीजिए। अगर मैं आपसे बात करूं, defence वॉरियर ने काफ़ी अच्छा कमेंट किया और ये कमेंट देख के मुझे मिलता है भाई मोटिवेशन, है ना। तो मोटिवेशन मिलता है और आगे बेहतर करने की मैं कोशिश करूंगा। और इन्हें बोला कि आपके वन मिलियन के करीब आप पहुंच जाओगे, तो आशा करूंगा मैं इसी, मैं इसी उससे एफर्ट लगाऊं और आप सभी लोगों के CURRENT AFFAIRS में कोई दिक्कत ना आए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो where is Sammed Shikharji, the holy place of Jain community which was in news, located in, कौन से स्टेट में है? झारखंड, गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा। कमेंट सेक्शन फिर से खाली है, भर दीजिए, ठीक है। राहुल सिंह विशिष्ट जी ने काफ़ी अच्छा कमेंट किया, गजब सर, ये तो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड ही था, ऐसा मज़ा आ गया इनको ये वाली देख के। और क्विज बोर्ड अभी स्टार्ट होने वाला है, डेफिनेटली अपन लोग करेंगे, उसे भी अपन कवर करेंगे। तो आशा करता हूँ आपको ये सीरीज़ काफ़ी पसंद आई होगी, लेक्चर काफ़ी पसंद आया होगा। इंस्टाग्राम पे प्लीज़ फॉलो कर लो और desire to learn टेलीग्राम पे भी आ जाओ। This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।